कर दो करना होगा ये हैं वो ग्यारा खिलाडी जो अपने टीमों के लिए खिलेंगे इस छोर से ट्री टू ओन ओन इंकी पहली गेंपा सामना करते हुए हाँ यहाँ पेलको लो अच्छा संपर्ग मिलेगा छे फील्दिंग में परिवर्दन ये है जो बाउंडरी से इश्क फरमाते हैं ये बाद बिपक्षी टिंगो बखू भी माल अब मुच्छा भी था लंबा भी था पल्ले कपी जो भी इसे था अब पता नहीं भाईया ये गिंद कहा जाएगी अबा में केल दिया थाग लिए तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहाँ और ये आउट एक लंबा रास्ता तैकर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए अबले बाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए बाल हवा से बाते करती हुए ही सीधा बाउंडरी लाइड के पार छे रन बहुत लाए में नजर आ रहे हैं बल्ले बास की आखे तो वो चीनी की आखों की तरह हो चुकी है गेन बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का ये एक ऐसे बल्ले बास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बेबुनिया चौट कर लेबास लाए ठीक से बढ़नी भाए और दूसरे शोर में भी इंदेज के इंदबास को ही लाया जा रहा है बल्ले बास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए पहले के पीच और बीच फील्डिंग में परिवर्दन दर्शक यहां बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहाद उच्छाहित बहुती अच्छी थाल में दोनों बल्ले बास लोगी बढ़िया राने कुझ परकाथ यह रनाउट का मोगा है और आउट देवाशोकर पेवलियंगे तरफ लाट देडलो यहीं एक चीज बिल्कुल नहीं चाहेंगे रन आउप यहीं देखो बल्ले बास करना दिरून उसे मालूब है कि गेंद का क्या हश्र करना है इनके तो बल्ले से सिर्फ जोके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद का हमारे में बहुत ही बड़िया शॉट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बल्ले बास ऐसे शॉटो के लिए और जब बाम बे हो तो इन्हें रोकना ना मुमकिन होता है बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लिकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा पूरा ना में उल्क है आवा में खेल दिया था आथ ही तरह टाइम नहीं कर पायते हैं और यह आउट वील्डर है कवर पर पूरी तरह मिस्किया हो हाँ के तरह में प्रिभास अपनी पहलें रिगें की से आरी करते हुए और ओड़्यों पतॉर नारोग पेल फोर्ड दिए होचनी राष लग रहे हैं ये बहुत इकठिन फीड़ और गेन बाजी करने के लिए गेन बास को अपनी लाइन और लेंद बड़ी सधीक रख गए पतार का इशारा वाइक बाल कप्तान ने अतिरिच सुरक्षा के लिए टी पॉइंट लगाया है लाइन और लेंग पापने में तो वो एक सेकेंट नहीं लगाते ही बहुत ही बढ़ी अस्रिक्स एक बार मारा है क्या वो दुबारा मार पाएंगे पूर नियतर द्वाइन का इच्छी है बहुत ही निराश लग रहे है जो मदद इसके पास कोई शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरिट एंड होगा इसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है अंपार का इशारा वाइट बाल अंपार का इशारा वाइट बाल इनको बैटिंग करते देखना दर्शियन यह है यह लगा नोरी शोर्ट इसे लगाया शोर्ट इस सब्सक्राइब पोलिंग में परिवर्थन स्पिन दूसरे चोर से थेज गती के गेंद बाजी को लाया गया है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सुझभूज और नियन तरण के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ बड़ी अटाइमिंग एक रण पसानी से पुरी किया सकती है और बल्ले बाज दो रण का कॉल देते हुए बहुत ही बड़ी अकाल मेल दोनों बल्ले बाजों की पीच में अच्छी रणी में ट्वीन दूसरे पल्ले बाज निश्चित गुप से दो रण ले सकते हैं बल्ले बाजों की बीच जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि उनका फेवरेट एंड होगा ऐसा लगता है कीच को देखा ही नहीं वहाँ पे बहुत जूदा रण रेट को देखते हुए बल्ले बाज अपने रूप बदल रहें इस कीट हमसे नहीं खेला है और फेल्डर पकड़ने के सको एक लंबा रास्ता तै कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए बहुत ही दिल्चस्प होगा अगर इन्होंने अभी एक शॉट पिच बॉल डाल दी बल्ले बाज को इस शॉट गया हवा में और गैम ने भी गया चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक कर रहे हैं और दूसरे शॉट पे भी देज के इन बाज को ही लाया है लास को बड़ दर्मा लास को बड़ दर्मा लास को बड़ देखते हैं जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वह क्या बात है पहला रन टेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहां बहुत ही बड़ी है तालमेल तोनों बल्लेवाजों की पीच में अच्छी रनी मिट्वी देविकेट्स अच्छा शॉट खेला से मिल के लिए बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अपायर मोट आउट देते जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट इंड होगा और यह चार रन खूप स्योर इन तक्नीक का मिल दर्शन है यह एक ऐसे बल्ले बास है जो ग्राउंड के किसी वे कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे पर आज यह बहुत अच्छा अर्दशा तक काफी दिनों से यह फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज यह बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे इस पारी की आखरी गेनद आती हुई बहुत ही बड़ी है तालमेल तोनों बल्लेवाजों की पीच में अच्छी रणी में ट्वीन देविकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच भूज और नियन तरण के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहां अच्छा संबल मिलेगा अच्छे तरशक इनके दीवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे वील्डर है कवर पर बहुत ही बढ़िया धंसे खेला सिंगल के लिए आद मुश्वास बर्यपी लेगन अपायर ने नकारा बहुत ही बढ़िया तालमेल दोनों बल्ले बाज़ों की पीच में अच्छी रनी मिटमी देविकेट्स जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा नजाकत से खेल दिया है सिंगल की बहुत ही गॉन्फिडेंट अपील यहां मॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुई और दूसरे शोर बेबी देज गेनबास को ही लाया जा रहा है ओ बहुत ही बैतरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होवक करके आना बलेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है यह वाइड होगी भाईया चलिए दुबारा डालिए गेनबास बहुत ही आकराम अकबल लेबास है यह विशो क्रिकेट में क्याप में खेलने का प्रियास लेक इंफिल्डर मिले वहां पास जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा उनकी बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं इनके तो बल्ले से सिर्फ जोके और छके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन का हमारे के यह स्पिनर्स के सामने विक्रान रूप धारन कर लेते हैं बहुत ही अच्छी ठाल में दोनों बल्लेवाज़ के बीच में बढ़ी आरण है लेकेट्स आरण है अच्छी एच्छी अच्छी अच्छी आरण है च्छी पीलर के पास बल्ले बास सरलता शार्टर के विच्छी अच्छी आज़गाएए इस शॉटको पॉलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विक्राइब फाइब पर से रीपे लेफिरेंस विप्टिन वबर को तो लागे शेटा देख वो अस्टोर याज लेजन तेज दूसरी ओवर की शुरुआत यहां जो तेखी और दूसरे शुर पे भी तेज गेंबास को लाया जा रहा है तेज गेंबास को अक्रमन के लाया गया है शुरुआ है चैकन्साइ में विवDP लॉख यहां बलर की और अमपायर को रटाॉट झाई टेखिएंगू भुआ चेकिन फिर न fret systems लावर खेंगे लावर की खिज़ुआ को ब मोथ की निपनद के कि विज करें इंप इपका है इंपार सब्क्राइब कि पीनूर में करत है वो बहुत ही बहब बहद ही बैदरीन कपतानी है है इसे कहते हैं बंदाने हम इपकर करके आना वलिबास को देखते हुए पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई किये है वास बोलर्स की इनों ने बहुत ही बढ़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकी थोड़ा समझ के ले में है थोड़े पारिक लिवों का पूरा मुका है यह कहीं उसे गवा न बैठे है एक बार मारा है क्या वो दूबारा मार पाएंगे खेला तो यह बढ़िया है लेकिन अंदरूनी फील्डर को मात नहीं दे पाए यह स्पिनर्ज के सामने विक्राव रुख धारंग कर लेते हैं बाल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रण जिस तरह की शॉट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेंद बास अक्सर बल्ले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं इसके जाल में से निकलना मुश्किल है यह बहुती कथिन फील है गेंबाजी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटी ही करने के लिए बहुती बढ़िया क्याच फीलिंग को जाज बहुत कुश रंगे इस प्रदर्शन से मायराजबदना विकेट अफस्ट विकेट इधिव डिए इस डिपाट बार्मइड़ी इन विकेट निक्यार्ट तरीके से नहीं खेल पाए बहतर कर सकते थे फालेवाज अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई नहीं रोख सकता है कि एक इक्टा रण चुराने से एला रान देजी से लेते हुए यह तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में बड़े शोट ले गए और बड़ा शोट मार भी दिया तुफानी शक्का एसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है आस्ट्रोग तन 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 बल्ले के पीछोबीच लास्टोबर क्या मैच देखने का अफसर प्राप्त हुआ है आज स्टेडियूम खचा-कच बरी हुई और मैच अपने आखरी ओवर तक जाती हुई अब शौट गया हवा में और कैम ने भी गया वेलकम बाउन रिफोस्टोर या वेलकम बाउन रिफोस्टोर या ब्लेड होट शॉट इनको बाटिंग करते देखना तर्शे निया है अज़ी फिटर मोजद नहीं पहां और एक सिमारेखा के पार चलिए देखते हैं के अगली गे इन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी इस बहतरीन पर तर्शे गिले पूरा ग्राउन की तारीफ कर रहा है इसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रीजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वह क्या बात है यह सरी धंसे नहीं खेला है और फील्डर पकड़ लेंगे इसको ओ बहुत ही बैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होम वर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगागे यह एक ऐसे बल्ले बास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अग्री गेंट का हमारे को है रणिंग बिट्वीन विगेट्स बहुत युम्दा रही है दोनों बल्ले बासों के बीच दोनों टीमों के प्लियर है लाइक स्कूर